हाय गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ KarvaChauth makeup look. आप लोग बताना कि मैंने किस तरीके से, जिस तरीके से मेकअप किया आपको कैसा लगा। चलिए थोड़ा सा पहले पोजेस दे देते हैं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस का makeup look बताने वाली हूँ, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। सो चलिए स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं। सबसे पहले आपको यूज़ करना चाहिए टोनर, क्योंकि आपकी स्किन केयर अच्छी होगी तो आपका मेकअप काफ़ी फ्लॉलेस लगेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया है सीरम, जो कि गार्नियर का है। आप कोई भी सीरम ले लो, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो सीरम आप ले सकते हो और अच्छे से अपने स्किन पे लगा लो। नाउ डेज़ मैं मेकअप डेली कर रही हूँ, that's why मुझे अपनी स्किन केयर अच्छे से करनी ही पड़ती है, अदरवाइज़ मेरा मेकअप, मेरा जो बेस है वो अच्छा नहीं लगता। आप चाहे मॉइस्चराइज़र की जगह जॉनसन्स बेबी या फिर अ, क्या बोलते हैं, हिमालय की क्रीम लगा सकते हैं। बाकी मैं यहाँ पे लगा रही हूँ ये लैक्मे की लूमी क्रीम। इससे आपकी स्किन पे एक अलग ही ग्लो आ जाता है एंड मुझे अपना बेस मेकअप जो होता है वो ग्लो ही अच्छा लगता है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं कितनी ज़्यादा उसको लगाने के बाद खुश हो जाती हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ लैक्मे का ये प्राइमर। ये प्राइमर मैं हाईली सजेस्ट करूँगी आप लोगों को और लेना ही चाहिए। वैसे ही लैक्मे का वो लूमी क्रीम आपको लेना ही चाहिए, क्योंकि वो मैक की लूमी क्रीम को ही टक्कर देता है। मतलब मैं मैक की पहले यूज़ करती थी, लेकिन नाउ डेज़ मैं वही यूज़ करती हूँ, क्योंकि मैक की काफ़ी महंगी आती है, कहाँ पैंतीस छत्तीस सौ की और कहाँ तीन सौ रुपये में आ, ये मिल जाएगी आपको। उसके बाद प्राइमर के बाद मैंने थोड़ा सा कंसीलर लगाना है। कंसीलर आप हमेशा उधर लगाइए जहां आपको लगता है कि ज़रूरत है। जैसे मैं डार्क सर्कल एरिया पे पहले लगा लेती हूँ, उसके बाद ये मुझे नोज़ के अराउंड थोड़ा सा रेडनेस होती है वहाँ पे लगा लेती हूँ, माउथ एरिया पे लगा लेती हूँ। अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद एक कॉम्पैक्ट की हेल्प से इसको सेट करना होता है, नहीं तो क्रीज लाइन आ जाएंगी और फिर आप कुछ भी लगाओगे तो आपकी स्किन अच्छी नहीं दिखेगी। यहाँ पे क्या हुआ ना, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही थी बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, मैं वही बता रही थी आप लोगों को। तो जैसे मैंने बोला कंसीलर को हमेशा जब भी लगाओ उसको तुरंत सेट करना ज़रूरी होता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने येलो शेड लिया आई शेडो के लिए। आप चाहें इसे ब्रश से लगा सकते हैं, चाहें तो फिंगर की हेल्प से लगा सकते हैं। जैसे मैंने बोला ये बिगिनर्स के लिए मेकअप है, जिनको मेकअप बिल्कुल भी नहीं आता वो भी ये मेकअप आराम से कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ कि आप फिंगर से भी लगा सकते हो। उसके बाद मैंने ऑरेंज शेड को पिक किया एंड थोड़ा सा उसको लगाएंगे क्योंकि थोड़ा साइड साड़ी से मैचिंग मैचिंग हो जाएगा। तो वो ऑरेंज पिंक दोनों शेड को मिक्स करके अच्छे से आपको क्रीज लाइन पे लगा लेना है।
ठीक है। उसके बाद वाटर लाइन के नीचे थोड़ा सा आई शैडो लगाइए। इससे होता क्या है ना कि आप काजल, लाइनर, मस्कारा जो भी लगाती हैं आपका आईज़ बहुत सुंदर दिखती हैं एंड वो भी अच्छे से निखर के आता है। आप देखना काजल कितने अच्छे से दिखेगा। और मैं काजल थोड़ा सा मोटा लगाती हूँ क्योंकि अगर मैं लाइनर नहीं लगा रही हूँ तो मैं मोटा लगाती हूँ, अदरवाइज़ मैं पतला लगाती हूँ। तो यहाँ पे आज मुझे लाइनर स्किप करना है क्योंकि जिस दिन KarvaChauth होता है उस दिन लोग इतने थके होते हैं कि उनको लगता है सिंपल सा मेकअप कर लो, लेकिन काजल ना श्रृंगार में आता है तो आपको काजल तो लगाना ही पड़ता है। तो यहाँ पे काजल लगाया, उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ आई वो क्या बोलते हैं मस्कारा। और मैं जो भी प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ ये बहुत महंगे नहीं हैं, ये बहुत अच्छे हैं और अफोर्डेबल भी हैं, क्योंकि अच्छा प्रोडक्ट भी यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है अगर आपको अपना मेकअप अच्छा दिखाना है तो। यहाँ पे मेरा आई मेकअप होता है कंप्लीट। अब मैं लगाऊँ, अभी मेरा बेस बिल्कुल भी नहीं बना। मैं वही बता रही हूँ कि अगर मैं रील वगैरह बनाती हूँ तो मैं इस तरीके से बस नेक को कवर कर लेती हूँ, अदरवाइज़ मैं कंसीलर बस लगाती हूँ और थोड़ा सा कॉम्पैक्ट। ये नहीं कि मैं रोज़ फाउंडेशन लगाती हूँ, जी नहीं, मैं आ, सिर्फ कंसीलर लगा लेती हूँ फेस पे, क्योंकि जब मैं वो अंडर आई एरिया पे लगाती हूँ पूरा फेस आराम से कवर हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे मैं फिटमी का और मामाअर्थ का फाउंडेशन लगाती हूँ, कभी फिटमी का लगाती हूँ, कभी मामाअर्थ का। आज मैंने मामाअर्थ का लगाया क्योंकि ये दोनों फाउंडेशन मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और काफ़ी अच्छे हैं भी और अफोर्डेबल भी हैं। मतलब अभी सेल में आप चाहे नायका से ले लेना, चाहे अमेज़ोन से, चाहे फिर मिंत्रा से, या फिर आ, क्या बोलते हैं पर्पल से, आपको हर जगह ये काफ़ी अफोर्डेबल मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे मैं कॉम्पैक्ट से जो भी फाउंडेशन मैंने लगाया उसको सेट करूँगी। कॉम्पैक्ट मैं बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करती, मैं लूज़ पाउडर यूज़ करती हूँ, क्योंकि लूज़ पाउडर आपकी सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है ना, बेस को अच्छा रखता है और आराम से आपके जो भी बेस होता है उसको सेट कर देता है। फाउंडेशन को बिल्कुल क्रीज लाइन कहीं पे भी नहीं आती, फटाफट आपका मेकअप नहीं दिखता। उसके बाद ये अर्ध रिदम का ब्लशर मैं लगा रही हूँ। भाई ये ब्लश मुझे इतना पसंद है, मैं आज तक इसकी कम से कम पाँच से छः बॉटल खाली कर चुकी हूँ जब से मुझे इस ब्लश के बारे में पता लगा। अभी आपको ये नेचुरल कहीं से नहीं लग रहा होगा, लेकिन इसको थोड़ा सा नेचुरल दिखाने के लिए जब जो मैंने एक्स्ट्रा लूज़ पाउडर लगा के रखा था उसको ब्लेंड करूँगी और उसके साथ साथ ये ब्लेंड भी हो जाता है। तो देखिए ब्लश भी काफ़ी अच्छे से दिखा। अब मैं ब्लश थोड़ा ज़्यादा इसलिए लगाती हूँ क्योंकि फ़ोटोज़ वगैरह में बड़ा अच्छा दिखता है। उसके बाद थोड़ा सा मैंने हाइलाइटर लगाया, बहुत ज़्यादा नहीं, आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं क्योंकि नाइट टाइम में अगर आप ये मेकअप करेंगे तो ऑब्वियसली थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगेगा। जैसा चांद चमकेगा वैसा आपका चेहरा भी चमकेगा, बिल्कुल चांद की तरह। और उसके बाद हाइलाइटर मतलब ऐसा है कि हाइलाइटर और ब्लश ही होता है जो मेन किरदार निभाता है पूरा मेकअप में। तो मैं तो मतलब भर भर के लगाना पसंद करती हूँ फेस्टिवल पे। और उसके बाद आपको क्या करना होता है ना, कुछ स्टेप्स होते हैं जिनको अच्छे से फॉलो करना होता है। जैसे मेरा फॉरहेड ना बहुत बड़ा नहीं है, ठीक है, तो इसको थोड़ा ब्रॉड दिखाने के लिए आपको हाइलाइटर थोड़ा ज़्यादा लगा लेना चाहिए, बिल्कुल बीच में, ठीक है, जहाँ बिंदी लगाते हो उसके जस्ट ऊपर। उसके बाद आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी।
क्योंकि इतनी सारी चीज़ें लगाते हैं ना तो उसमें ना फाउंडेशन लग जाता आईब्रोज़ पे एंड पाउडर लग जाता। अभी तो देख सकते हैं मेरे बालों पे तक लगा हुआ है। तो इसको आईब्रोज़ को मैंने अच्छे से यहाँ पे फिल कर लिया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा लिपस्टिक का रह गया है कि मैं लिपस्टिक कौन सी लगाऊं। तो अब सीधी सी बात है कि रेड लिपस्टिक ही जाएगी और मैं रेड लिपस्टिक ही लगाऊंगी। तो मैं सबसे पहले अपने लिप्स को अच्छे से लिप लाइन कर लूँगी। लिप लाइन करने के बाद मैंने पहले एक न्यूड शेड लगाया हुआ है। मैं हमेशा दो शेड को मिक्स करके ही लगाती हूँ और उसके बाद मैंने थोड़ा सा रेड शेड लगा लिया। तो दोनों को जब मिक्स करते हैं ना तो एक अलग सा लुक, एक अलग सा कलर बन जाता है एंड वो बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद सेटिंग स्प्रे लगाया मैंने ब्लेंडर पे, उसके बाद अच्छे से अपने पूरे फेस पे घुमा लिया। और चलिए आप देख लीजिए मेरा फाइनल लुक।
तो गाइज़ ये है मेरा फाइनल लुक। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताना। एंड ये देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से बहुत लो लाइट में मैं इस वीडियो को शूट किया है ताकि आप लोगों को अच्छे से सब चीज़ें समझ में आए। एंड मैं यहाँ पे बता दूँ कि यहाँ पे ये जो मैंने चुनरी ली हुई है ये मैं आपको पूरी दिखाने वाली हूँ अभी थोड़ी देर में, लेकिन अभी आप लुक देख लीजिए कि मेरा मेकअप कैसा लग रहा है। और ये जो ज्वेलरी है ये सब कुछ ऑनलाइन है, चाहे ये नथ ले लीजिए, चाहे मेरी इयररिंग, चाहे ये इयररिंग के पीछे जिसको कंचड़ी बोलते हैं, कुछ लोग कुछ बोलते हैं, तो ये ले लीजिए, और या ये ज्वेलरी जो भी आपको लेना है सब आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड सबसे सुंदर सबसे सुंदर लगा मुझे ये चूड़ा, इतना ज़्यादा अफोर्डेबल है बट इतना एट the same time इतना खूबसूरत, इतना सुंदर है कि मैं आप लोगों को क्या ही बोलूँ। बस मुझे तो ये लग रहा है कि आप लोग ले लो, मतलब इतना अच्छा डिस्काउंट आपको फिर कभी नहीं मिलेगा। सो अभी जो डिस्काउंट है उसका फ़ायदा अच्छे से उठा लो। और जो मैंने साड़ी पहनी है वो तो आपको बिलीव भी नहीं होगी। मैं यहाँ पे साइड में इसका ना पूरा लुक लगा रही हूँ, आप लुक देखो। इस जो साड़ी है ना, ये साड़ी इतनी ज़्यादा अफोर्डेबल है नाउ डेज, मतलब पहले इतनी अफोर्डेबल नहीं थी। जब मैंने ली थी मैंने बारह सौ रुपये की ली थी, लेकिन आज की डेट में ये सात सौ, साढ़े सात सौ, आठ सौ, आठ सौ के अराउंड आपको मिल ही जाएगी। सो अगर लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं बेझिझक, बेधड़क। एंड कैसा लगा ये लुक मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आप लोगों ने बोला था KarvaChauth makeup look लेके आओ, करवाचौथ makeup ले, लुक लेके आओ, तो मैं ऐसा makeup look लेके आई हूँ जो हर कोई कर सकता है, मतलब बिगनर भी इस मेकअप को अच्छे से कर सकते हैं। सो बताना मुझे मैं कैसी लग रही हूँ। चलिए।
सो गाइज़ इसी के साथ कर रही हूँ इस वीडियो का and. I really hope guys कि आज का makeup look आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और कमेंट ज़रूर करना, ऑल्सो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए बाय बाय।